अनिमित, खान पान, अलहल्दी लाइफस्टाइल, पानी का से बनना करना, टेंशन, धुम्रपान, इन सब आदतों के लिए कम उमर में ही किसी किसी की सरीर और स्कीन में एजिंग की सायन दिखाए देती है अपने आपको मेंटेन करने के लिए कई लोग कई तरह की रूल्स फॉलो करते हैं लेकिन डॉक्टर का मानना है कम उमर में एजिंग को रोकने के लिए कुछ टिप्स अगर हम फॉलो करते हैं तो एजिंग को हम डिले कर सकते हैं वीडियो शुरू करने से पहले मेरे चैनल पर नहे हैं तो सब्सक्राइब करें वीडियो अच्छी लेगी तो लाइक कीज़ें डॉक्टर का मानना है अपनी एजिंग को रोकने के लिए पैदर चारना बहुत फायदे मन है शरी को स्वस्त रखने के लिए वाकिंग बहुत अच्छा एक्सिसाइज है लेकिन सिप चलने से नहीं होगा इसके साथ कुछ नियोमों को जरूर फॉलो करना पड़ेगा एजिंग को डिले करने के लिए वाकिंग अच्छा एक्सरसाईज है लेकिन इससे regular करना बहुत ज़रूरी है कुछ दिन वाकिंग करके छोड़ देने के बाद फिर से वाकिंग करने से कुछ फायदा नहीं होगा काम समय के लिए ही सही regular exercise करना बहुत ज़रूरी है वाकिंग करते समयर कई लोग मुबाइल चलाते हैं यह आदर एक्दम ठीक नहीं है ऐसा करने से बहुत बेर तक चलने से भी कोई फायदा नहीं होगा वाकिंग एक्सरसाइज में किस रफ्तार से आप वाकिंग करते हैं यह बहुत महत्वपून है जिकेट सकके अनुसाय धीरे धीरे चलने से कोई प्रॉब्लम नहीं लेकिन इससे रेजाल भी मिलेगा धीरे धीरे लेकिन अगर तेजी से चलेंगे तो स्वेटिंग होंगे इससे वजन भी कम होगा और एजिंग भी जल्दी नहीं आएगी